नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सकुशल होंगे। बच्चों, आज हम दसवीं कक्षा का अर्थशास्त्र का अध्याय नंबर चार करने जा रहे हैं और उस अध्याय का नाम है वैश्वीकरण एवं भारतीय अर्थव्यवस्था। इसका एक भाग हम पहले कर चुके हैं और अब हम इसका दूसरा भाग करेंगे और इस दूसरे भाग में हम ये देखने का प्रयास करेंगे कि वैश्वीकरण क्या है, वैश्वीकरण को सुगम बनाने वाले कारक कौन से हैं और भारतीय अर्थव्यवस्था पर इस वैश्वीकरण का क्या प्रभाव पड़ा है। तो आइए हम शुरू करते हैं। पिछले भाग में हमने ये जानने का प्रयास किया था कि बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ क्या होती हैं। तो आपने जाना था कि बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ वे कंपनियाँ होती हैं जिनका जो व्यापार है एक से ज़्यादा देशों में होता है। अब ये बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ करती क्या हैं? ये उन स्थानों को खोजती हैं जहाँ पर उनका उत्पादन सस्ता हो, यानी कम लागत में हो, और इसीलिए वो वहाँ पर निवेश करना शुरू कर देती हैं जहाँ पर उनको लगता है कि उनकी लागत कम है। और जब वो निवेश करती हैं तो धीरे-धीरे उनका जो व्यापार है, या दूसरे शब्दों में कह सकते हैं जो विदेशी व्यापार है, वो और बढ़ना शुरू हो जाता है, यानी विदेशी निवेश से विदेशी व्यापार बढ़ता चला जाता है। और ये जो विदेशी व्यापार है, आपने देखा ही है कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों के द्वारा नियंत्रित और संचालित किया जाता है और इसका स्वामित्व इनके हाथों में होता है। अब धीरे-धीरे क्या होता है, क्योंकि इन बहुराष्ट्रीय कंपनियों का क्या है कि एक से ज़्यादा देशों में विस्तार है, और इस प्रकार क्या हो रहा है कि एक देश का बाजार दूसरे बाजार से जुड़ा हुआ है। जैसे ये जो कंपनियाँ होती हैं, बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ, ये क्या करती हैं, एक देश में तो इनका उत्पादन हो ही रहा होता है, वहाँ से जो सामान तैयार होता है वो दूसरे देशों में भी भेजते हैं, और इसके साथ-साथ यहाँ पर जो भी कार पुर्जे या अन्य प्रकार के जो भी पुर्जे तैयार किए जाते हैं वो भी दूसरे देशों में भेजे जाते हैं। और इस प्रकार क्या हो रहा है कि विश्व के जितने भी बाजार हैं वो आपस में जुड़ रहे हैं, उनका एकीकरण हो रहा है। और ये जो परस्पर विदेशों के साथ परस्पर जो संबंध है और जो बाजारों का एकीकरण है, यही वैश्वीकरण कहलाता है, यही ग्लोबलाइजेशन कहलाता है, क्योंकि विश्व के बाजार आपस में जुड़ रहे हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनियां वैश्वीकरण की प्रक्रिया में मुख्य भूमिका निभा रही हैं। विभिन्न देशों के बीच अधिक से अधिक वस्तुओं और सेवाओं, निवेश और प्रौद्योगिकी का आदान प्रदान हो रहा है। पिछले कुछ दशकों की तुलना में विश्व के अधिकांश भाग एक दूसरे के अपेक्षाकृत अधिक संपर्क में आए हैं। वस्तुओं, सेवाओं, निवेशों और प्रौद्योगिकी के अतिरिक्त विभिन्न देशों को आपस में जोड़ने का एक और माध्यम हो सकता है, और यह माध्यम है विभिन्न देशों के बीच लोगों का आवागमन। प्राय लोग बेहतर आय, बेहतर रोजगार एवं बेहतर शिक्षा की तलाश में एक देश से दूसरे देश में आवागमन करते हैं। अब हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि वैश्वीकरण को संभव बनाने वाले कारक कौन-कौन से हैं। अगर देखा जाए तो मुख्य रूप से तीन प्रमुख कारक हैं। पहला है प्रौद्योगिकी, और वो भी तीव्र प्रौद्योगिकी। दूसरा है उदारीकरण, और तीसरा है अंतरराष्ट्रीय संगठन जैसे विश्व व्यापार संगठन। अब सबसे पहले हम जो प्रौद्योगिकी है, तीव्र प्रौद्योगिकी है, उसकी हम बात करने जा रहे हैं। और इसमें भी जो परिवहन प्रौद्योगिकी है हम उसकी बात करेंगे। आपने देखा होगा पहले क्या होता था, घोड़ा गाड़ी चलते थे या फिर छोटी सी कोई गाड़ी चलती थी, उसको बैल खींचते थे, परिवहन के वो साधन हुआ करते थे। खच्चर थी, गधा था, ठीक है, घोड़ा गाड़ी थी। तो इस प्रकार के जो साधन होते थे आने जाने के, आवागमन के, उस काल में या पुराने समय में पाए जाते थे। लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा समय लग जाता था। एक जगह से दूसरी जगह जाने में बहुत ही दिन लग जाते थे और सामान लेकर के जाने में, चाहे आपने देखा होगा उस काल में पहले समय में समुद्री जहाज भी होते थे, जब वो भी जाते थे तो वो भी एक देश से दूसरे देश में जाने में बहुत समय लगा देते थे और सामान काफ़ी दिनों के बाद पहुंचता था। लेकिन आज जो प्रौद्योगिकी है, जो परिवहन की तीव्र प्रौद्योगिकी है, उसकी वजह से क्या है, सामान एक देश से दूसरे देश में बड़ी आसानी से कुछ ही घंटों में पहुंच जाता है। हम एक उदाहरण लेते हैं, वस्तुओं के परिवहन के लिए कंटेनर।
आप इस चित्र में देख रहे हैं, वस्तुओं को कंटेनरों में रखा गया है, जिससे इन्हें जहाज़ों, रेलों, वायुयानों एवं ट्रकों पर बिना क्षति के लादा जा सके। कंटेनरों से ढुलाई लागत में भारी बचत हुई है और माल को बाजारों तक पहुंचाने की गति में वृद्धि हुई है। इसी प्रकार वायु यातायात की लागत में गिरावट आई है। परिणामतः वायु मार्ग से अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में वस्तुओं का परिवहन संभव हुआ है। इसी के साथ सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का विकास हुआ है। आप देख रहे हैं, हमें यहाँ पर आजकल लैपटॉप, इंटरनेट, पता नहीं कितने प्रकार की नई चीज़ें आ गई हैं, जिनसे जो हमारे संदेश हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहुत ही कम समय में पहुंच जाते हैं। दूरसंचार सुविधाओं जैसे टेलीग्राम, टेलीफोन एवं फैक्स का विश्व भर में एक दूसरे से संपर्क करने, सूचनाओं को तत्काल प्राप्त करने और दूरवर्ती क्षेत्रों से संवाद करने में प्रयोग किया जाता है। ये सुविधाएं संचार उपग्रहों द्वारा सुगम हुई हैं। जैसा कि आप जानते होंगे, जीवन के लगभग प्रत्येक क्षेत्र में कंप्यूटरों का प्रवेश हो गया है। आपने इंटरनेट के चमत्कारी संसार में भी प्रवेश किया होगा, जहां जो कुछ भी आप जानना चाहते हैं लगभग उसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और सूचनाओं को आपस में बांट सकते हैं। इंटरनेट से हम तत्काल इलेक्ट्रॉनिक डाक या ईमेल भेज सकते हैं और अत्यंत कम मूल्य पर विश्व भर में बात या वॉइस मेल कर सकते हैं। अब इस संचार प्रौद्योगिकी का हम एक उदाहरण देख सकते हैं। अब क्या है कि लंदन के अंदर एक अखबार छपती है। अब वो जो किताब छपती है उसका डिजाइनिंग और छपाई का काम भारत की जो राजधानी दिल्ली है वहां पर किया जाता है। और वो जो अखबार है उसकी डिजाइनिंग और छपाई का काम भारत की राजधानी नई दिल्ली में होता है।
जो प्रकाशन सामग्री है वो लंदन स्थित कार्यालय में पहुँच जाती है। और इसी प्रकार जब भुगतान की बात आती है कि जो काम किया गया है उसका भुगतान कैसे होगा, वो भी लंदन के बैंक से, इंटरनेट से दिल्ली के स्थित बैंक में पहुँच जाता है और जिसने डिजाइन किया है उस कंपनी को उसका भुगतान हो जाता है। तो देखा आपने, संचार प्रौद्योगिकी की वजह से संसार आपस में जुड़ रहा है और वैश्वीकरण हो रहा है। अब हम वैश्वीकरण को सुगम बनाने वाली दूसरी बात का वर्णन करने जा रहे हैं। हमने जो पहले अध्याय में पढ़ा था, चीनी जो खिलौने आ रहे हैं भारत में, अब हम उसका दोबारा एक उदाहरण लेंगे। अब क्या हो रहा है, जो चीनी यहाँ पर खिलौने आ रहे हैं, चीन से बने हुए जो खिलौने आ रहे हैं, अब लोग उसको ज्यादा खरीद रहे हैं क्योंकि वो सस्ते भी हैं और बढ़िया गुणवत्ता वाले भी हैं। लेकिन अब क्या किया गया, भारतीय जो विनिर्माता थे खिलौने बनाने वाले, भारत सरकार उनको प्रोत्साहन दे रही है, देना चाहती है। तो उसके लिए उसने क्या किया, जो चीन से खिलौने आ रहे हैं उसके ऊपर कर लगा दिया। उदाहरण के लिए मान लीजिए चीन से जो खिलौना आ रहा है वो पचास रुपए का है और उसी प्रकार का जो खिलौना है भारत में वो अस्सी रुपए का है। तो सीधी सी बात है, लोग पचास रुपए वाला खिलौना खरीदेंगे क्योंकि उनके तीस रुपए बचते हैं और वो बढ़िया भी लग रहा है दिखने में। तब क्या करेगी भारत सरकार, ये जो भारत के विनिर्माता हैं खिलौना बनाने वाले, उनको प्रोत्साहन देने के लिए क्या करेगी, चीनी खिलौने पर या चीन से आने वाले खिलौनों पर कर लगा देगी। मान लीजिए उसने सौ प्रतिशत कर लगा दिया, इसको आयात कर, यानी जो दूसरे देशों से जो चीज आई है उसमें जो कर लगा है उसको आयात कर कहा जाता है। अब जब वो वस्तु भारत में पहुँची, जब उस पर कर लगा तो वो पचास रुपए थी और उतना ही उसके ऊपर कर लगा तो वो सौ रुपए की हो गई, जबकि भारतीय जो खिलौना है वो अस्सी रुपए में बिक रहा है। अब भारतीय क्या करेंगे, अब सौ रुपए में तो नहीं खरीदेंगे वो, वो तो अस्सी रुपए में खरीदेंगे क्योंकि बीस रुपए में अब उनको ज्यादा फायदा हो रहा है उसको लेने से। अब क्या हुआ, ये जो कर लगाया भारतीय सरकार ने चीन के बने हुए खिलौनों पर, उससे क्या हुआ, चीन के खिलौनों की जो बिक्री थी भारत में कम हो गई और भारतीय जो खिलौने हैं उनकी जो बिक्री है वो बढ़ गई।
अब ये जो आयात कर लगाया वो एक प्रकार से व्यापार अवरोधक है। अब ये व्यापार अवरोधक क्या होता है? कोई भी चीज जो व्यापार में प्रतिबंध लगाती है, उसको आने से रोकती है या कम करती है, उसको व्यापार अवरोधक कहा जाता है। और कोई भी देश की सरकार ऐसा इसलिए करती है ताकि वो देख सके कि उसके देश में जो वस्तुएँ हैं उनका जो नियमन है, जो नियंत्रण है, वो कम आए या ज़्यादा आए, इसके लिए वो कर लगाती है, व्यापार अवरोधक तैयार करती है। अब स्वतंत्रता के बाद भारत सरकार ने इस नीति को अपनाया था। किस नीति को? यानी दूसरे देशों से आने वाली जो वस्तुएँ थी उन पर कर लगाना शुरू कर दिया था। आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों किया? ऐसा इसलिए किया क्योंकि अभी आपको पता है कि भारत नया-नया आजाद हुआ है और यहाँ पर जो उद्योगपति हैं वो अभी-अभी शुरुआत कर रहे हैं। अब इन उद्योगपतियों को कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में संरक्षण देना था और संरक्षण तभी दिया जा सकता था जब बाहर से आने वाली चीज महँगी हो और लोग उसको कम खरीदें और भारत में जो चीज बन रही है लोग उसको खरीदें। कहीं ऐसा ना हो कि दूसरे देश से कोई चीज आए वो महँगी बिके और भारत में जो अभी-अभी उद्योगपति अपना काम करना शुरू किए हैं उनकी चीज महँगी बिके, तो उनको तो निराशा होगी और जिसकी वजह से उनका उत्पादन कम हो जाएगा। तो इसके लिए क्या किया भारत सरकार ने, स्वतंत्रता के बाद शुरुआती दौर में ये जो व्यापार अवरोधक वाला काम था या कर लगाने वाली जो नीति थी उसको जारी रखा और अपने देश के घरेलू जो उद्योगपति थे या घरेलू जो उद्योग थे उनको संरक्षण देने की नीति जारी रखी। लेकिन तीन चीजों पर भारत सरकार ने कर नहीं लगाया, उनको स्वतंत्र रूप से भारत में आने दिया। अब आपके दिमाग में प्रश्न उठ रहा होगा कि वो तीन चीजें कौन-कौन सी थी। तो पहली थी उर्वरक, दूसरा था मशीनरी और तीसरा था पेट्रोलियम। अब ये भी आपके दिमाग में प्रश्न उठ रहा होगा कि ये तीनों चीजें ही क्यों? क्योंकि उस समय इनका उत्पादन भारत में नहीं होता था या ना के बराबर होता था, लेकिन इनकी आवश्यकता उस समय बहुत ज्यादा थी और इसीलिए इनको स्वतंत्र रूप से भारत में आने दिया ताकि भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो पूरी तरह अच्छी तरह से पटरी पर आ जाए। उन्नीस सौ इक्यानवे से भारत सरकार ने अपनी नीतियों में परिवर्तन कर लिया है।
अब उसको लगने लगा या उसने उत्पादकों को कह दिया कि अब समय आ गया है कि आपको विश्व के उत्पादकों के साथ प्रतिस्पर्धा करनी है, मुकाबला करना है, प्रतियोगिता करनी है और आपका जो सामान है, आपके जो उत्पाद हैं, उसमें आपको गुणवत्ता लानी है, तभी आप विश्व स्तर पर टिक पाएँगे, नहीं तो आप बाजार से या विश्व के बाजार से बाहर हो जाएँगे। और जितने भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन थे, उन्होंने भी इस बात का समर्थन किया कि भारत के उत्पादकों को विश्व के उत्पादकों के साथ अब प्रतिस्पर्धा करनी होगी। अब उसने जो पहले वाली स्थिति थी कर लगाने वाली, उसको हटा दिया कि अब तो का सारा काम मुक्त रूप से चलेगा, स्वतंत्र रूप से चलेगा। और ये जो व्यवस्था है, अपनी अर्थव्यवस्था को दूसरे देशों के लिए खोलना कि आइए यहाँ पर अब आप बिना करके व्यापार कीजिए, अपने कारखाने लगाइए, अपने कार्यालय खोलिए, ये जो स्थिति है या ये जो प्रक्रिया है, इसको ही हम उदारीकरण कहते हैं, क्योंकि हमने अपनी अर्थव्यवस्था को उदार बना लिया है। अब इस उदारीकरण में क्या होता है कि जो भी व्यवसायी होते हैं उनको आजादी दे दी कि वो जो भी सामान मंगवाएँ या भेजें, दूसरे देशों में भेजें या दूसरे देशों से मंगवाएँ। अब सरकार का उनके ऊपर किसी प्रकार का नियंत्रण नहीं रहेगा। जो उत्पादक हैं, जिनको सामान चाहिए या सामान भेजना है, वो मुक्त रूप से ऐसा काम करें। और वैश्वीकरण को जो सुगम बनाने वाला तीसरा बड़ा कारण था, वो था विश्व व्यापार संगठन। हमने पीछे जब बात की थी तो हमने कहा था कि अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने भारत की उदारवादी नीति का समर्थन किया था और जो विश्व व्यापार संगठन है उसका काम भी यही है। वो भी यही चाहता है कि विभिन्न देश आपस में एक दूसरे के साथ स्वतंत्र रूप से व्यापार करें और अपने देश में किसी भी वस्तु पर किसी प्रकार का कोई कर ना लगाएँ, ताकि जो चीजें हैं एक जगह से या एक देश से दूसरे देश में सुगमता से पहुँच जाएँ और इस प्रकार जो वैश्वीकरण है उसको इन चीजों से बल मिला। आइए अब हम एक बार विश्व व्यापार संगठन क्या है उसके बारे में थोड़ा जान लें। अब हम भारत में वैश्वीकरण के प्रभावों की चर्चा करेंगे।
अगर हम देखें तो सबसे फायदा जो हुआ वो उपभोक्ताओं को हुआ, क्योंकि यहाँ पर देशी या स्थानीय उत्पादक हैं और विदेशी उत्पादक भी हैं। अब इन दोनों के बीच में प्रतिस्पर्धा हो रही है और उसकी वजह से जो सामान है, जो वस्तुएं हैं, जो उत्पाद है, वो बढ़िया से बढ़िया तैयार हो रहा है और जो उपभोक्ता है उनको कई विकल्प मिल रहे हैं। तो इसलिए सबसे ज़्यादा फायदा उपभोक्ताओं को हुआ है। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ एक ऐसा संगठन है जिसका ध्येय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उदार बनाना है। विकसित देशों की पहल पर शुरू किया गया विश्व व्यापार संगठन अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से संबंधित नियमों को निर्धारित करता है और यह देखता है कि इन नियमों का पालन हो। वर्तमान में एक देश विश्व व्यापार संगठन के सदस्य हैं। यद्यपि विश्व व्यापार संगठन सभी देशों को मुक्त व्यापार की सुविधा देता है, परंतु व्यवहार में यह देखा गया है कि विकसित देशों ने अनुचित ढंग से व्यापार अवरोधकों को बरकरार रखा है। दूसरी ओर विश्व व्यापार संगठन के नियमों ने विकासशील देशों के व्यापार अवरोधों को हटाने के लिए विवश किया है। इसका एक उदाहरण कृषि उत्पादों के व्यापार पर वर्तमान बहस है। दूसरा, अनेक शीर्ष भारतीय कंपनियां बढ़ी हुई प्रतिस्पर्धा से लाभान्वित हुई हैं। इन कंपनियों ने नवीनतम प्रौद्योगिकी और उत्पादन प्रणाली में निवेश किया और अपने उत्पाद मानकों को ऊंचा उठाया है। कुछ ने विदेशी कंपनियों के साथ सफलतापूर्वक सहयोग कर लाभ अर्जित किया है। इससे भी आगे वैश्वीकरण ने कुछ बड़ी भारतीय कंपनियों को बहुराष्ट्रीय कंपनियों के रूप में उभरने के योग्य बनाया है। टाटा मोटर्स मोटर गाड़ियाँ, इन्फोसिस आईटी, रैनबैक्सी दवाइयाँ, एशियन पेंट, सुंदरम फास्टनर्स, नट और बोल्ट कुछ ऐसी भारतीय कंपनियाँ हैं जो विश्व स्तर पर अपने क्रियाकलापों का प्रसार कर रही हैं। इसके अतिरिक्त वैश्वीकरण ने सेवा प्रदाता कंपनियों, विशेषकर सूचना और संचार प्रौद्योगिकी वाली कंपनियों के लिए नए अवसरों का सृजन किया है। भारतीय कंपनी द्वारा लंदन स्थित कंपनी के लिए पत्रिका का प्रकाशन और कॉल सेंटर इसके उदाहरण हैं।
जहां वैश्वीकरण के सकारात्मक प्रभाव निकले हैं भारत में, वहीं दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि इसके कुछ नकारात्मक प्रभाव भी हमें देखने को मिले हैं। और सबसे ज़्यादा जो नुकसान हुआ है वो छोटे उत्पादकों को हुआ है। इन छोटे उत्पादकों को बहुत ही संघर्ष करना पड़ रहा है और जो दूसरे देशों से कंपनियां आ रही हैं उनके साथ प्रतिस्पर्धा करनी पड़ रही है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, इनका जो कामकाज है वो ठप हो रहा है और इनके द्वारा जो कंपनियां खोली गई हैं, चलाई गई हैं, वो बंद हो रही हैं। इसके साथ साथ जो श्रमिक वर्ग है उसको भी इन कंपनियों के आने से बहुत नुकसान हुआ है। क्या होता था कि पहले कुछ लोग ऐसी कंपनी में काम करते थे जहां पर वो नियमित रूप से थे। नियमित रूप काम करने से उनको सभी प्रकार के लाभ मिलते थे, लेकिन जैसे ही ये कंपनियां, बहुराष्ट्रीय कंपनियां या उदारीकरण की नीति के बाद भारत में ये कंपनियां आना शुरू हुई, उसकी वजह से क्या हुआ, वो चाह रही हैं कि सबसे सस्ती वस्तु मिले। अब जो भारतीय कंपनियां हैं वो कच्चे माल में तो कमी नहीं कर सकती, वो तो उनको उसी कीमत पे ही खरीदना होगा, लेकिन वो क्या करती हैं, ये जो श्रम है उसकी लागत को कम करने का प्रयास करती हैं। वो क्या करती हैं, जो उसका नियमित रूप है उसको अनियमित रूप में बदल देती हैं। यानी जो श्रमिक पक्के तौर पर काम कर रहा था और पूरे लाभ ले रहा था, अब उसको अनियमित कर देते हैं और जिसकी वजह से उसको पूरे लाभ नहीं मिल पाते और उसका जो जीवन स्तर है वो पहले से अधिक संघर्षपूर्ण हो चुका है और उसको कम फायदा हो रहा है। अब इन नकारात्मक प्रभावों के चलते हुए भारत में क्या हो रहा है, न्याय संगत वैश्वीकरण के लिए संघर्ष हो रहा है। हमने देखा कि जो वैश्वीकरण का लाभ है केवल कुशल, शिक्षित या धनी वर्ग को मिला है, जबकि जो अकुशल श्रमिक हैं उन्हें इसका बहुत ही कम लाभ मिला है। अब इसके लिए प्रयास हो रहे हैं, सरकार भी प्रयास कर रही है, जनता भी प्रयास करती है कि कुछ ऐसा काम किया जाए, कुछ ऐसे कानून बनाए जाएं कि जिससे जो श्रमिक हैं या अन्य जितने भी वर्ग हैं, वैश्वीकरण का फायदा उन सबको मिले। तो बच्चों, हमने इस अध्याय के दूसरे भाग में ये जानने का प्रयास किया कि वैश्वीकरण क्या है, इसको सुगम बनाने वाले कारक कौन से हैं और भारतीय अर्थव्यवस्था पर वैश्वीकरण का क्या प्रभाव पड़ा। इसी के साथ हमारा ये जो अध्याय है समाप्त है और उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा। इसी के साथ धन्यवाद। लेकिन अब इसके बाद हम इसके जो आपने क्या पढ़ा, क्या समझा, उसके बारे में हम थोड़ा प्रश्न उत्तर के माध्यम से ये जानने का प्रयास करेंगे। अर्थात अब हम प्रश्न उत्तर करेंगे। पहले हम बहुविकल्पी प्रश्न करेंगे। प्रश्न नंबर एक, विश्व व्यापार संगठन में कितने देश हैं? और विकल्प हैं 190, एक सौ चौरानवे, एक सौ चौरासी, एक सौ पैंसठ। हाँ, बिल्कुल सही पकड़ा है आपने, इसका उत्तर है एक सौ पैंसठ। प्रश्न नंबर दो, भारत में उदारीकरण की प्रक्रिया कब शुरू हुई? उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ इक्यासी, दो हज़ार एक। बिल्कुल सही, आपने पकड़ ली है बात। उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत में उदारीकरण की प्रक्रिया शुरू हुई है। प्रश्न नंबर तीन, वह व्यक्ति जो वस्तुओं का निर्माण करता है क्या कहलाता है? उपभोक्ता, निवेशक, उत्पादक या व्यापारी? हाँ, जो वस्तुओं का निर्माण करेगा, उत्पादन करेगा, उसको हम क्या कहेंगे? उत्पादक। प्रश्न नंबर चार, निम्न में से कौन सी बहुराष्ट्रीय कंपनी भारतीय नहीं है? Ranbaxy, Asian Paints, Tata Motors, Ford Motors. अगर आप ऊपर वाली तीनों देखें तो वो तीनों भारतीय हैं, लेकिन फोर्ड मोटर्स भारतीय कंपनी नहीं है। इसका जो सही उत्तर होगा वो है फोर्ड मोटर्स। प्रश्न नंबर पाँच, वैश्वीकरण से किसके जीवन सुधार में बढ़ोतरी हुई है? सभी लोगों के, विकसित देशों के लोगों के, विकासशील देशों के श्रमिकों के, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो आप ही देख रहे हैं कि अगर सबसे फायदा हुआ है तो वो विकसित देशों के लोगों को हुआ है। अब हम छोटे या लघु उत्तरात्मक प्रश्न करेंगे। प्रश्न नंबर एक, उदारीकरण क्या होता है? उत्तर, सरकार द्वारा अवरोधों अथवा प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया उदारीकरण कहलाती है। प्रश्न नंबर दो, निवेश क्या होता है? विभिन्न प्रकार की परिसंपत्तियों जैसे भूमि, मशीन और अन्य प्रकार के उपकरणों को खरीदने में खर्च की गई राशि को निवेश कहते हैं।
प्रश्न नंबर तीन, वैश्वीकरण को समझाएँ। उत्तर, वैश्वीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें व्यापार, सेवाओं या तकनीकों का पूरे संसार में वृद्धि, विकास और विस्तार किया जाता है। प्रश्न नंबर चार, न्याय संगत वैश्वीकरण क्या है? न्याय संगत वैश्वीकरण वो प्रक्रिया है जिसमें हर वर्ग के व्यक्ति को काम का अवसर प्रदान करने की कोशिश की जाती है। प्रश्न नंबर पाँच, आज़ादी के बाद 1950 और 1960 के दशकों में किन वस्तुओं को छोड़कर व्यापार अवरोधक लगाए गए थे? उत्तर, मशीनरी, उर्वरक और पेट्रोलियम, क्योंकि ये बहुत ही अनिवार्य थे और इनका उत्पादन भारत में उस समय नहीं होता था या बहुत कम ही होता था। और इसी के साथ हमारा प्रश्न उत्तर वाला सत्र और ये अध्याय समाप्त हुआ। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ आया होगा। इसी के साथ धन्यवाद। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें।